नमस्कार दोस्तों, ज्वाइन टेक वन में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। यदि आप paynearby एप्लीकेशन के यूजर हैं, एक AePS संचालक हैं, तो अब यहाँ पे एक नई गाइडलाइन आ गई है कि आपको अपना शॉप वेरिफिकेशन करना मैंडेटरी है। लेकिन यहाँ बहुत डरने की बात नहीं है। हम आपको यहाँ बताएंगे कि कौन से लोगों के लिए ये मैंडेटरी है, कौन से लोगों के लिए ये चलायमान है। नहीं भी करेंगे तो भी काम चल जाएगा, ठीक है। लेकिन अगर कर देते हैं तो वो बहुत अच्छी बात है। तो सबसे पहले आप एक बात समझ लीजिए कि शॉप लोकेशन से प्रभाव क्या पड़ेगा आपके AePS संचालक की आईडी पर। देखिए, अधिकांश लोग दोस्तों जो अपनी AePS आईडी बनवाते हैं तो अपने होम का एड्रेस ही वहां पे फिल कर देते हैं, या जनरली कोई सा भी मतलब एड्रेस वहां पे फिल कर देते हैं, ठीक है। तो इससे आपका AePS संचालन में कोई दिक्कत नहीं आती है, बट दिक्कत तब आएगी जब आप Account Opening का काम करेंगे तो, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे Account Opening के लिए एक्चुअल में लोकेशन सेट होगा तभी ब्रांच आपको अवेलेबल दिखाई देगा, नहीं तो ब्रांच आपका अवेलेबल दिखाई नहीं देगा। दूसरी चीज ये है कि अगर आप Account Opening कर लेते हैं तो उसके सही तरीके से संचालन के लिए भी लोकेशन का सेट होना मैंडेटरी है, ठीक है। तो उम्मीद है कि अब आप लोग कुछ कुछ समझ गए होंगे कि किसके लिए ये आपका शॉप लोकेशन मैंडेटरी है। तो ये जान लीजिए कि शॉप लोकेशन मैंडेटरी उन लोगों के लिए है दोस्तों जो कि paynearby एप्लीकेशन से एक्सिस बैंक के current and saving account open करना चाहते हैं, ठीक है। यदि आप लोग ओपन नहीं करना चाहते हैं तो कोई आवश्यक नहीं है, परेशान नहीं होना है आपको। आप चाहें तो अभी अपना ये चला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आगे जब कोई गाइडलाइन आएगी तो उसमें आपको शॉप वेरिफिकेशन तो करना ही पड़ेगा। अब ये शॉप वेरिफिकेशन होगा कैसे, इसको आपको बता दें कि ये वीडियो kyc के माध्यम से होगा दोस्तों। आप अपने शॉप पर, जो वर्तमान टाइम में आपकी शॉप है, जब आप उसी शॉप पे बैठे रहेंगे, ठीक है, तभी वीडियो kyc के माध्यम से कंपनी आपकी kyc कंप्लीट करेगी या शॉप का वेरिफिकेशन करेगी, ठीक है। तो कैसे कर सकते हैं, कैसे आपको पता चलेगा कि आपके आईडी में शॉप वेरिफिकेशन का ऑप्शन अवेलेबल हो गया है कि नहीं हुआ है, तो उसके लिए आपको ये वीडियो देखना है। हम आपको ले चलते हैं अपने paynearby एप्लीकेशन में, जहां से आपको एक्चुअल सब कुछ दिखाते हैं कि कैसे आप अपना शॉप वेरिफिकेशन चेक कर सकते हैं, शॉप वेरिफिकेशन कैसे आप कर सकते हैं।
paynearby एप्लीकेशन में शॉप वेरिफिकेशन करने के लिए आपको सबसे पहले अपनी आईडी में इंटर होना होगा। यहाँ इंटर होने के बाद दोस्तों आप यहाँ इस वाले ऑप्शन पे आएंगे जो थ्री डॉट का ऑप्शन दिखाई देता है, हमको इसी पे क्लिक करना है। उसके बाद आप देखेंगे जो भी आपके शॉप का नाम होगा दोस्तों, उसी के सामने यहाँ पे एक तीर लगा हुआ आपको दिखाई देगा, हमको इसी पे क्लिक करना है। सबसे पहले आपके सामने यहाँ पे आपका जो प्रोफाइल है वह ओपन होके आ जाता है, आप चाहें तो इसको चेक कर लीजिए। अच्छा, इसके बाद दोस्तों आप देखेंगे तो यहीं पे आपको अपना वेरिफिकेशन का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पे हमको क्लिक करना है। उसके बाद देखिए आपका ये अकाउंट वेरिफिकेशन दोस्तों यहाँ पे पहले से है।
यहाँ पे आपका पार्टनर वेरिफिकेशन ये भी अवेलेबल है, पहले से कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे आप लोग देखेंगे शॉप वेरिफिकेशन यहाँ पे पेंडिंग लिख के आया है, ठीक है। तो यदि आपका ये इनेबल हो गया होगा, मतलब शॉप वेरिफिकेशन आपका इनेबल हुआ होगा, तो आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको बुक नाउ का ऑप्शन दिखाई देगा, जैसा कि आप यहाँ पे स्क्रीनशॉट में देख सकते हैं। इस तरीके से आपको यहाँ पे बुक नाउ का ऑप्शन दिखाई देगा। आप उसी बुक नाउ के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, उसके बाद आपको यहाँ पे डेट एवं टाइम अपने हिसाब से, जब आपको छुट्टी मिले, जब आपके पास टाइम हो, उस हिसाब से आप लोग यहाँ पे अपना डेट एंड टाइम सिलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद आप सबमिट कर देंगे। तो यहाँ पे पेनियर बाई की तरफ से आपको आपके व्हाट्सएप पर या आपके मैसेज पर एक लिंक भेज दिया जाएगा, ठीक है। उस लिंक को आपको अच्छी तरह से एनालाइज कर लेना है कि ये पेनियर बाई का ही है कि नहीं है, ठीक है। उसके बाद आप लोग वहाँ पे जा कर के अपना, अपने डिजी लॉकर से अपना आधार जो है उसको यहाँ पे kyc कर देना है। और साथ ही साथ दोस्तों आपको वीडियो kyc भी वहीं से अवेलेबल हो जाएगा, तो अपना वीडियो kyc भी वहाँ से कंप्लीट कर लीजिएगा। लेकिन इसको आप लोग तभी कीजिएगा जो आपकी शॉप वर्तमान टाइम में है, उसी शॉप पे आप जाकर के बैठिएगा, तभी आप लोग यहाँ पे वीडियो kyc कंप्लीट कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे लोकेशन बिल्कुल एक्चुअल सेट होगा ताकि आपको Account Opening में किसी तरीके का कोई व्यवधान उत्पन्न ना हो। चाहे आप यहाँ पे करंट अकाउंट ओपन करना चाहेंगे, चाहे सेविंग अकाउंट ओपन करना चाहेंगे, वो सभी फैसिलिटी आपकी एक्टिवेट हो जाएगी जब आपका शॉप वेरिफिकेशन यहाँ से कंप्लीट हो जाएगा तो, ठीक है। आपको दोस्तों यहाँ पे कुछ विशेष जानकारी चाहिए, अगर अभी जो मैंने आपको बताया इसमें भी आपको संतुष्टि नहीं है तो आप देख सकते हैं यहाँ पे फ्रिक्वेंटली आस्क क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है, आप लोग इसको क्लिक करेंगे, ठीक है। तो आप देखेंगे तो इस टाइप से यहाँ पे एक इंटरफेस ओपन होगा जहाँ से कि आपको बहुत सारी जानकारियाँ दिखाई गई हैं, आप इसको रीड कर लीजिएगा, यहाँ से भी आपको काफ़ी नॉलेज मिल जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग अपना शॉप वेरिफिकेशन कंप्लीट कर सकते हैं। कुछ आपको वीडियो देखना है इसके विषय में विशेष जानकारी के लिए तो उसके लिए आप देख सकते हैं वॉच ट्यूटोरियल का ऑप्शन यहाँ पे दिया गया है, आप लोग इसको क्लिक करेंगे तो यहाँ से वीडियो आपके पास चलेगा, ठीक है। यहाँ से आप लोग इसको भी देख लेंगे, आसानी से इसके विषय में सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। अपना वीडियो kyc के माध्यम से अपना शॉप वेरिफिकेशन आसानी से कर लेंगे, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि ये इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल लगी होगी। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, क्योंकि ऐसी ही वीडियो आपको इस चैनल पर लगातार मिलती रहेंगी।